नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब। HSSC Haryana police की answer की आ चुकी है, मेल कांस्टेबल की, मॉर्निंग और इवनिंग दोनों की। अब बात आती है ऑब्जेक्शन की, क्योंकि इसमें क्वेश्चंस जो हैं कुछ गलत दिए हुए हैं, दो तीन क्वेश्चन के आंसर, ठीक है, मॉर्निंग शिफ्ट में, तो उनका ऑब्जेक्शन हमें लगाना है 21 तारीख तक। तो आज 19 तारीख हो गई है, तो 21 तारीख तक उनका ऑब्जेक्शन लगाना है। तो ऑब्जेक्शन लगाना कैसे है वो आप देख लीजिए। अब की बार मेल नहीं करनी है, पहले हम क्या कर रहे थे, जो है मेल कर रहे थे, लेकिन अब की बार मेल नहीं करनी है, ठीक है, मेल नहीं करनी है अब की बार। अब की बार क्या करना है देखते हैं, हम आपको पूरा प्रोसेस बताता हूँ कैसे करना। देखिए ये हमारा एडवर्टाइजमेंट नंबर है हमारा, ये तीन स्लैश दो हज़ार अट्ठारह, ठीक है। हम यहाँ ओपन हो जाता है ये, ये ओपन होने के बाद हम देखते हैं यहाँ इसको क्लिक करते हैं तो ये जो नोटिफिकेशन का देखिए यहाँ जो साइड में ये है, ये जो तीन लाइनें हैं यहाँ तीन डॉटेड, तो यहाँ हम क्लिक करते हैं तो नोटिफिकेशन आता है, ठीक है। अब नोटिफिकेशन में हम चलते हैं, देखिए ये सब नोटिफिकेशन और यहाँ आ गया आपका, ये देखिए ये आ गया link for answer key objection, please click to submit your objection regarding answer key, ठीक है। नोटिफिकेशन में हमने जो क्लिक किया, देखिए डेट 18, ठीक है। यहाँ हम answer की ऑब्जेक्शन पर जो है यहाँ हम क्लिक करते हैं। अब हमें यहाँ पर जो है पूरा बायोडाटा इसमें फीड करना है, ठीक है। एडवर्टाइजमेंट नंबर देखिए, कैंडिडेट का name, candidate name, roll number, ठीक है, रोल नंबर यहाँ हमें इसमें फिल करना है। देखिए यहाँ इसमें कुछ डाउट लग रहा है, यहाँ एग्जाम सेंटर कोड पूछ रहे हैं लेकिन इधर रोल नंबर दिया हुआ है। यहाँ ईमेल आईडी, ठीक है, mobile number, name of post, ठीक है, किस पोस्ट के लिए था, और एडवर्टाइजमेंट नंबर, ठीक है, और फिर कैटेगरी नंबर, क्या कैटेगरी थी, फिर डेट ऑफ एग्जामिनेशन, किस डेट को एग्ज़ाम था, मॉर्निंग में था, इवनिंग में था, और बुकलेट की सीरीज, ठीक है। ये हमें पूरा फिल करना है और उसके बाद हमें नेक्स्ट सबमिट पर जाएंगे, ठीक है। तो तब हमारा जो है आगे ओपन हो जाएगा। देखिए हम इसको फिल करते हैं, तो यहाँ नेम ऑफ द पोस्ट और ये हम एक बार इसको नेक्स्ट में फिल कर लेते हैं इसको, constable, constable GD, male constable, ठीक है, male constable GD, mobile number और मेल आईडी होगी और रोल नंबर हम फिल कर देते हैं इसमें, ठीक है। तो नाइन जीरो नब्बे तीन सौ दस अट्ठाईस एक सौ तेरह, ये हमने फिल कर दिया है। अब एडवर्टाइजमेंट नंबर, ठीक है, तो एडवर्टाइजमेंट नंबर था आपका जो ये है तीन जीरो तीन और यहाँ आपको फिल करना है ईयर 2018, ठीक है। कैटेगरी नंबर आपको पता है आपका कैटेगरी नंबर क्या है, ठीक है, कैटेगरी नंबर एक है, ठीक है। डेट ऑफ एग्जामिनेशन, तो डेट किस डेट को आपका एग्ज़ाम था, ठीक है, ये आपको इसमें फिल करना है। तो किस डेट को था आपका, तेईस तारीख को एग्ज़ाम था, ठीक है, आपका तेईस तारीख को आपका एग्ज़ाम था। तो ये आ चुका है तेईस, तेईस बारह दो हज़ार अठारह। अब ये आपका मॉर्निंग में था तो मॉर्निंग में, और बुकलेट कोड, हमें अपना बुकलेट का कोड भी इसमें फिल करना है। जैसे कि आई था तो आई मैंने इसमें कर दिया है, ठीक है। अब नेक्स्ट सबमिट पे चलते हैं हम। जीरो वन इसको यानी कि दो उसमें करना है। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट पे। देखिए नेक्स्ट पे आ गया है क्वेश्चन नंबर फॉर ऑब्जेक्शन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर क्या है, क्वेश्चन नंबर क्या है, ठीक है। तो इसमें जो क्वेश्चन नंबर है वो हमें डालना है, ठीक है। एक तो है सत्रह नंबर, ठीक है, हम और दूसरा है इसमें आपका एक त्रिभुज वाला है जिसमें एनसीईआरटी में एक है सेवेंटी फोर, ठीक है, एक है seventy four. Question number four objection, तो क्वेश्चन नंबर फोर ऑब्जेक्शन यहाँ केवल एक का ही मांग रहा है, सत्रह चौहत्तर, यहाँ केवल एक में ही हो रहा है, लेकिन इसका देखना पड़ेगा। अच्छा, आगे जब हम देखते हैं इसमें प्लीज़ सेलेक्ट, तो आंसर रॉन्ग है या क्या है, ठीक है, और correct answer option as per candidate, candidate के अकॉर्डिंग जो है उसका क्या है, ठीक है। अब इसमें सेवेंटी फोर में हम लगाते हैं, इसमें सेवेंटी फोर में तो कैंडिडेट के अकॉर्डिंग जो है हम टिक कर देते हैं डी, और source कहाँ से है तो एन सी ई आर टी से, N C E R T, N C E R T से हम source of answer as per candidate, और हमें फिर यहाँ करना है जो आपका source होगा, यानी कि अपलोड इमेज आपको अपलोड करनी है, ठीक है, और उसके बाद में हम इसको सेव कर देंगे। तो इतना काम आपको करना है, और आपको जो है एक से काम नहीं चलेगा। यदि आपका मॉर्निंग शिफ्ट में है और आपका कोई क्वेश्चन गलत है तो देखिए क्वेश्चन नंबर फोर ऑब्जेक्शन, यानी कि मतलब एक बार में एक ही क्वेश्चन का ऑब्जेक्शन लग रहा है, यहाँ क्वेश्चन नंबर हमें देना है, तो यहाँ सेवेंटी फोर लिख दिया, इससे आगे लिखा नहीं जा रहा, ठीक है। अब इससे आगे नहीं लिखा जा रहा तो कैसे ऑब्जेक्शन लगाएंगे हम दूसरे क्वेश्चन पर, ठीक है, या तीसरे क्वेश्चन पर। तो हमें सभी को अलग-अलग लगाना होगा, ऐसा नहीं होगा कि एक ही कैंडिडेट लगा देगा, एक कैंडिडेट एक ही क्वेश्चन के ऊपर हमें आपस में बात करके हमें तब हमें इसके ऊपर ऑब्जेक्शन लगाने होंगे। कोई एक के ऊपर एक, कोई सेवेंटी फोर पे लगा रहा है, कोई किसी पर लगा दो, कोई किसी पर लगा दो, मतलब हर क्वेश्चन पर जितने भी क्वेश्चन हैं उन पर हमें ऑब्जेक्शन अलग-अलग लगाना होगा। ऐसा नहीं है कि एक ही कैंडिडेट जो है एक ही बंदा सभी पर लगा देगा।
ऐसा नहीं होगा, ठीक है। और हमें source देना होगा और उसके बाद इसको सेव कर देना है। अच्छा, फिर अनदर ऑब्जेक्शन का भी इसमें ऑप्शन दिया हुआ है। जब हम इसको सेव करेंगे तो आगे अलग क्वेश्चन का भी हो सकता है शायद, लेकिन यहाँ मेरे पास अभी source नहीं है तो इसलिए मैं इसको अपलोड नहीं कर रहा हूँ ताकि कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। शायद इसमें सेव ऐड अनदर ऑब्जेक्शन भी लिखा हुआ है, देखिए यहाँ सेव ऐड अनदर ऑब्जेक्शन भी लिखा हुआ है, तो इसमें शायद आगे और अनदर ऑब्जेक्शन का भी इसमें ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। जब हम इसको ऐड करेंगे, सेव करेंगे तो यहाँ अनदर ऑब्जेक्शन का भी मिलेगा। सॉरी जो है आप सभी के क्वेश्चन का लगा सकते हैं, एक एक का नहीं सभी का लगा सकते हैं आप, ठीक है। तो आप सभी का लगा दीजिए और source अपना निकाल लीजिए। तो एक अलग सी video source के लिए मैं दूंगा आपको कि कहाँ किस क्वेश्चन में जो है जो गलत हैं, जो डाउटफुल हैं, उनमें क्या है, ठीक है साथियों। तो धन्यवाद।